हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rojgar Malik चैनल पर। दोस्तों आज हम आपके लिए असहयोग आंदोलन 1920 से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आए हैं जो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। दोस्तों इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बनता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। दोस्तों हम पार्ट फर्स्ट में पहले ही आपको 20 क्वेश्चन डिस्कस करा चुके हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 21 से। क्वेश्चन नंबर 21 है, फरवरी 2021 में प्रधानमंत्री जी द्वारा किस शताब्दी समारोह की शुरुआत की गई थी? जलियांवाला बाग शताब्दी समारोह, असहयोग आंदोलन शताब्दी समारोह, चौरी चौरा शताब्दी समारोह या चंपारण शताब्दी समारोह? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, चौरी चौरा शताब्दी समारोह। दोस्तों चौरी चौरा कांड की घटना 4 फरवरी 1922 को हुई थी, जिसको 4 फरवरी 2021 को 100 वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चौरी चौरा शताब्दी समारोह का आरंभ किया। तो इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22। महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया क्योंकि आम जनता का समर्थन संतोषजनक नहीं था, मुसलमानों ने आंदोलन से अपने आप को अलग रखा, ब्रिटिश सरकार ने कांग्रेस पार्टी की मांग को सहृदयपूर्वक विचार करने का आश्वासन दिया, चौरी चौरा में हिंसा भड़क उठी। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौरी चौरा में हिंसा भड़क उठी। दोस्तों चौरी चौरा कांड के बाद असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया गया था, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23। महात्मा गांधी ने 1922 में असहयोग आंदोलन क्यों वापस लिया था? तो सेम दोस्तों रिपीट क्वेश्चन, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, चौरी चौरा हुई हिंसा के कारण। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24। निम्नलिखित में से किस प्रमुख कारण से महात्मा गांधी ने 1922 में असहयोग आंदोलन को वापस लिया था? तो रिपीट क्वेश्चन है, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, चौरी चौरा में हुई हिंसा के कारण। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25। किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी? चौरी चौरा, खेड़ा सत्याग्रह, नागपुर सत्याग्रह, राजकोट सत्याग्रह। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, चौरी चौरा कांड। दोस्तों चौरी चौरा कांड के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताया था, इसको याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26। चौरी चौरा की घटना के समय महात्मा गांधी कहाँ थे? दिल्ली में, कोलकाता में, चौरी चौरा में या बारदोली में? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, बारदोली में। 4 फरवरी 1922 को गोरखपुर के निकट चौरी चौरा कांड की घटना हुई और गांधी जी ने 12 फरवरी 1922 को बारदोली में कांग्रेस की वर्किंग कमेटी की बैठक बुलाकर असहयोग आंदोलन स्थगित करने की घोषणा की। चौरी चौरा की घटना के समय गांधी जी गुजरात के बारदोली में सामूहिक सत्याग्रह द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने की तैयारी कर रहे थे, तो इसको याद रखेंगे दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27। असहयोग आंदोलन 1920 में प्रारंभ हुआ था, बताइए यह कब समाप्त हुआ था? 1920 में, 1921 में, 1922 में, 1924 में। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा 1922 में। 4 फरवरी 1922 को दोस्तों चौरी चौरा कांड की घटना होने पर असहयोग आंदोलन जो है समाप्त हो गया था, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28। दिल्ली में 24 फरवरी 1922 को आयोजित अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की बैठक में असहयोग आंदोलन वापस लेने के लिए गांधी जी के विरुद्ध निंदा प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? के टी शाह, बिपिन चंद्रपाल, सुभाष चंद्र बोस या डॉक्टर मुंजे? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, डॉक्टर मुंजे। असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को प्रारंभ हुआ, किंतु 4 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड के कारण महात्मा गांधी ने इसे वापस ले लिया। इसी परिप्रेक्ष्य में 24 फरवरी 1922 को आयोजित अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की दिल्ली में बैठक हुई, जिसमें ऐसी सभी गतिविधियों पर रोक लगा दी गई जिसमें कानून का उल्लंघन होता है। इसी अधिवेशन में असहयोग आंदोलन वापस लेने के कारण डॉक्टर मुंजे के द्वारा गांधी जी के खिलाफ निंदा प्रस्ताव लाया गया। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29। असहयोग आंदोलन के स्थगन संबंधी घटनाओं का सही क्रम इंगित कीजिए। चोरी चौरी चौरा में पुलिस गोलीकांड, उग्र भीड़ द्वारा पुलिस थाना जलाना, गांधी जी द्वारा आंदोलन का स्थगन, गांधी जी की गिरफ्तारी। तो दोस्तों सबसे पहले चौरी चौरा में पुलिस ने गोली चलाई थी तो एक नंबर हो जाएगा। तो दोस्तों उसके बाद जो है भीड़ ने आक्रोश में आकर थाने में आग लगा दी थी तो दो हो जाएगा। दोस्तों इस चौरी चौरा घटना के बाद गांधी जी ने आंदोलन को स्थगित कर दिया था तो नंबर तीन हो जाएगा। और दोस्तों उसके बाद गांधी जी की स्थिति कमजोर होने के बाद उनकी गिरफ्तारी हो गई थी। तो एक दो तीन चार आपको सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। चार फरवरी 1922 को चौरी चौरा में कांग्रेस और खिलाफत का एक जुलूस निकाला। कुछ पुलिस वालों ने उनके साथ दुर्व्यवहार किया। परिणाम स्वरूप जुलूस में शामिल एक जत्थे ने पुलिस पर हमला बोल दिया। पुलिस ने गोली चलाई, फलतः भीड़ उत्तेजित हो गई और पुलिस पर हमला बोल दिया। सिपाही भागकर थाने में घुसे तो भीड़ ने थाने में आग लगा दी। इस घटना की खबर मिलते ही गांधी जी ने आंदोलन वापस ले लिया। 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन समाप्त हो गया। आंदोलन की समाप्ति के बाद गांधी जी की स्थिति थोड़ी कमजोर हो गई थी। सरकार ने इस स्थिति का फायदा उठाकर 10 मार्च 1922 को उन्हें गिरफ्तार कर छह वर्ष की सजा दी। तो इसको याद रखेंगे दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 30। असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था? स्वामी विद्यानंद, रामकुमार शुक्ला, श्री कृष्ण सिंह, जे बी सेन, या इनमें से कोई नहीं। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए, स्वामी विद्यानंद। स्वामी विद्यानंद बिहार के किसान नेता थे। असहयोग आंदोलन 1920 से 22 के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व स्वामी विद्यानंद ने किया था। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 31। निम्नलिखित घटनाओं का सही क्रम नीचे दिए गए कूट से बताइए। दोस्तों चौरी चौरा कांड आपका 4 फरवरी में हुआ था। बारदोली प्रस्ताव आपका 12 फरवरी में हुआ था। तो दोस्तों बारदोली प्रस्ताव के अंतर्गत ही असहयोग आंदोलन को स्थगन करने का निर्णय लिया गया था। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा one three two, one three two मतलब ऑप्शन सी।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। 1923 से 28 के काल में भारतीय राजनीति में क्रांतिकारी कार्यविधियों की पुनरावृत्ति का क्या कारण था? हरदयाल और लाजपत राय जैसे नेताओं का बढ़ता हुआ प्रभाव, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन का स्थगन, विदेशी घटनाओं का प्रभाव, भारतीयों की मांग को अंग्रेजों द्वारा स्वीकार किया जा रहा। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन का स्थगन। वर्ष 1922 के बाद असहयोग आंदोलन के स्थगन और देश के किसी भी प्रकार की राजनीतिक गतिविधियों के अभाव से बहुत से क्षमतावान राष्ट्रवादी युवाओं का मोहभंग हो गया। ये गांधी जी के नेतृत्व और अहिंसात्मक संघर्ष की राजनीति से भी असंतुष्ट थे। ये रूस, चीन, आयरलैंड, तुर्की, मिस्र आदि में कहीं भी होने वाले क्रांतिकारी आंदोलन और विद्रोह से अनुप्रमाणित होकर हिंसात्मक माध्यम से ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकने के लिए प्रयासरत थे। इस कारण यह काल भारतीय राजनीति में क्रांतिकारी कार्यविधियों की पुनरावृत्ति का काल माना जाता है। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों के लिए जलाए जाने पर किसने महात्मा गांधी के लिए लिखा है कि यह निष्ठुर बर्बादी है? मदन मोहन मालवीय, रविंद्रनाथ टैगोर, शौकत अली या मोतीलाल नेहरू? आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, रविंद्रनाथ टैगोर। रविंद्रनाथ टैगोर ने आंदोलन एवं विरोध प्रदर्शन के विपरीत रचनात्मक कार्यक्रम को विशेष महत्व प्रदान किया, जिसके कारण उन्होंने विदेशी वस्त्रों की होली जलाने के विपरीत गांधी जी को रचनात्मक कार्यक्रम अपनाने की बात अपने पत्र में कही। असहयोग आंदोलन के दौरान रविंद्रनाथ टैगोर ने विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने को अविवेकी या निष्ठुर बर्बादी कहा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर। निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों को जलाए जाने का विरोध किया था? तो सेम रिपीट क्वेश्चन है, आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए रविंद्रनाथ टैगोर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। निम्नलिखित संस्थाओं में से कौन असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस से बाईस के दौरान स्थापित की गई थी? काशी विद्यापीठ, गुजरात विद्यापीठ, जामिया मिलिया या काशी हिंदू विश्वविद्यालय? दोस्तों काशी विद्यापीठ 1921 में, गुजरात विद्यापीठ 1920 में, जामिया मिलिया 1920 में तथा काशी हिंदू विश्वविद्यालय 1916 में स्थापित हुए थे। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा एक, दो व तीन, ऑप्शन सी। असहयोग आंदोलन। असहयोग आंदोलन 1920-22 के दौरान काशी विद्यापीठ बनारस में वर्ष 1921 में, गुजरात विद्यापीठ अहमदाबाद में वर्ष 1922 में तथा जामिया मिलिया इस्लामिया अलीगढ़ में वर्ष 1920 में, जो बाद में दिल्ली में लाया गया, स्थापित हुए। मदन मोहन मालवीय ने वर्ष 1916 में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी और वर्ष 1919 से वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस तक इसके कुलपति बने थे। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स। उन्नीस सौ इक्कीस से बाईस के असहयोग आंदोलन का मुख्य प्रतिफल क्या था? हिंदू मुस्लिम एकता, सूबों को अधिक शक्तियां, केंद्रीय विधायिका सदन में चुने हुए सदस्यों की संख्या में वृद्धि, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का विभाजन। तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन है हिंदू मुस्लिम एकता में वृद्धि। असहयोग आंदोलन अपने घोषित उद्देश्यों में आंशिक रूप से ही सफल रहा, परंतु अपने रचनात्मक कार्यों में इसे आवश्यक अपार सफलता मिली। आंदोलन की सफलता सबसे अधिक इस बात में निहित है कि इसने कांग्रेस को नई दिशा प्रदान की, साम्राज्यवाद पर आघात किया एवं पूरे देश में राष्ट्र प्रेम और देश प्रेम के प्रति बलिदान की भावना व्यापक रूप दिया। इस आंदोलन के दौरान हिंदू मुस्लिम एकता अपने चरम पर थी। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, निम्नलिखित में किसका सुमेल नहीं है या कौन सा गलत जुड़ा है? अठारह सौ पिचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना सही हो जाएगा। 1905 में बंगाल विभाजन हुआ था। 1909 में मार्ले मिंटो सुधार आया था। 1930 में असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन 1930 में नहीं, 1 अगस्त 1920 में लागू हुआ था, जो 1922 तक रहा था। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो आपका सुमेलित बता रहा है। 1940 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन हुआ तो गलत हो जाएगा, उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था। 1931 में राजगुरु को फांसी दी गई तो ये सही हो जाएगा। 1921 में असहयोग आंदोलन प्रारंभ हुआ, 1920 में हुआ था, गलत हो जाएगा। 1920 में रोलेट सत्याग्रह आया तो अप्रैल 1919 में आया था, ये भी गलत हो, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचालीस, निम्नलिखित वक्तव्यों पर विचार कीजिए। कथन ए, महात्मा गांधी द्वारा वर्ष 1922 में असहयोग आंदोलन स्थगित कर दिया गया था, तो सही हो जाएगा दोस्तों, चौरी चौरा कांड के बाद यह स्थगित हो गया था। कारण आर, इस स्थगन का सी आर दास और मोतीलाल नेहरू द्वारा विरोध किया गया था। दोस्तों ये भी सही है, मोतीलाल नेहरू और सी आर दास द्वारा इसका विरोध किया गया था। आपका ऑप्शन ए है, ए और आर दोनों सही हैं, परंतु आर ए की सही व्याख्या करता है, ए और आर दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। ए सही परंतु आर गलत है, ये गलत हो जाएगा। ए गलत परंतु आर सही है, ये भी गलत हो जाएगा। अब दोस्तों पहले और दूसरे ऑप्शन में देखना है तो देखना है कि आर ए की सही व्याख्या है या नहीं है। तो दोस्तों इसमें असहयोग आंदोलन का वर्णन किया गया है और इसमें दिया गया है कि इसका विरोध किया गया था, तो ये इसकी व्याख्या नहीं है, असहयोग आंदोलन के बारे में नहीं बताया गया है। तो दोस्तों आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर चालीस, असहयोग आंदोलन के दौरान किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा में केवल बीस दिन बचे थे? राजेंद्र प्रसाद, ब्रजकिशोर, जयप्रकाश नारायण, श्री कृष्ण सिन्हा या इनमें से कोई नहीं। आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, जयप्रकाश नारायण। बिहार के सारण के सिताब दियारा में जन्मे स्वतंत्रता सेनानी जयप्रकाश नारायण ने असहयोग आंदोलन के दौरान पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उनकी परीक्षा में केवल 20 दिन बचे थे। इसके पश्चात उन्होंने कांग्रेस द्वारा संचालित बिहार विद्यापीठ में प्रवेश लिया। इसको याद रखेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 41, निम्नलिखित में से किसने असहयोग आंदोलन विरोधी सभा की स्थापना की थी? जमुनादास ठाकुरदास, जयरामदास, दौलतराम या मलिकलाल वर्मा।
तो आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए जमुना राज ठाकुरदास। पुरुषोत्तम दास ठाकुरदास, जमुना दास ठाकुरदास, कापसजी जहांगीर, पी सेठानी और शीतलवाड़ आदि बम्बई के उद्योगपति वर्ग के लोगों ने मिलकर 1920 ईस्वी में असहयोग आंदोलन विरोधी सभा की स्थापना की थी। तो दोस्तों इसको याद रखेंगे। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो, आगे भी इसी तरह की वीडियो प्राप्त करना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें।